शुरुआत कोरोना के आंकड़ों से करते हैं। 186 ये नए पॉजिटिव रहे हैं, 301 लोग ठीक हुए हैं। अच्छा लगता है जब रिकवरी वाली टीम आगे रहती है। ऐसे ही रहा तो हालात धीरे धीरे सुधरने शुरू होंगे। इससे आगे चलते हैं। एक एम्बुलेंस को लेकर विषय काफ़ी सुर्खियों में है। हमने पता किया, जानकारी मिली कि कलेक्टर साहब के माध्यम से आठ एम्बुलेंस चिकित्सा विभाग को मुहैया कराई गई है। उन आठ में से एक आर के हॉस्पिटल के लिए, एक आर के हॉस्पिटल के जो नज़दीक में मार्बल एसोसिएशन का कार्यालय है, जहां कोविड सेंटर बनाने की तैयारी चल रही थी, अभी तक शुरू नहीं हुआ, वहां के लिए एक कमला नेहरू, एक राजनगर स्वास्थ्य केंद्र, जिला मुख्यालय पे चार, और उसके इतर फिर एक nathdwara हॉस्पिटल, एक आमेट, एक भीम और एक देवगढ़। हमने आज ये जानने की कोशिश की कि एम्बुलेंस काम क्या करती है। सबसे पहले हमने मार्बल एसोसिएशन वाले जो एम्बुलेंस थी वहाँ फ़ोन लगाया, क्योंकि वहाँ कोई हॉस्पिटल नहीं है। उन्होंने उनको हमने नज़दीकी एक गाँव से एक पेशेंट लाने के लिए कहा। उन्होंने कहा ये वो मेरा पॉइंट आर के हॉस्पिटल नहीं है, मेरा पॉइंट दूसरा है, तो मैं ये लेने नहीं जाऊँगा। बड़ा आश्चर्य हुआ कि मार्बल एसोसिएशन वाले एम्बुलेंस का पॉइंट कौन सा होगा, क्योंकि वहाँ हॉस्पिटल नहीं चल रहा है, तो निसंदेह उनको आर के हॉस्पिटल से ही मॉनिटरिंग करनी है। फिर हमने आर के हॉस्पिटल के जो ड्राइवर थे उनको फ़ोन लगाया। उन्होंने कहा हमारे ऊपर से कोई अधिकारी का फ़ोन आएगा तो हम जाएंगे। तीसरा फिर मैंने फ़ोन लगाया राजनगर जो स्वास्थ्य केंद्र है वहाँ के एम्बुलेंस ड्राइवर को। उन्होंने कहा हमारे पास एक तो किट नहीं है तो हमारे जाने में थोड़ी तकलीफ रहेगी, और दूसरा मेरा ड्राइवर खुद बीमार है तो घंटा भर लगेगा, इन हालातों में घंटा भर। थोड़ा और आश्चर्य हुआ, मुझे उत्सुकता हुई कि अब मैं जानूँ कि असल में इनका काम क्यों है, क्या है, क्योंकि तीन लोगों को फ़ोन किया, तीनों में से किसी ने एक जैसा जवाब नहीं दिया। तो ये तो तय था कि इन तीनों को काम कैसे करना है ये निर्देश पूरी तरह से पता नहीं थे। फिर मैंने आर के हॉस्पिटल के जो एम्बुलेंस चालक है उनसे, जो संबंधित अधिकारी हैं डॉक्टर संघर्ष जैन, उनसे मैंने बात की। उन्होंने कहा कि मैं पता करता हूँ, इन्होंने मना क्यों किया, इनको जाना चाहिए था। मैंने कहा ठीक है पता करिए। वो जब उधर पता कर रहे थे तब तक मेरे मुझे ये थोड़ी उत्सुकता हुई कि जिले की स्थिति, मुख्यालय की स्थिति यही है कि बाहर के आसपास के जो दूसरी एम्बुलेंस है उन वो क्या कैसे काम कर रही है। सबसे पहले मैंने nathdwara फ़ोन लगाया। वो एम्बुलेंस चालक बोले कि मैं खुद बीमार हूँ, मैं कहीं नहीं जा सकता हूँ। निःशुल्क का तो नाम सुनते ही फ़ोन काट दिया उन्होंने। उसके बाद हमने देवगढ़ फ़ोन लगाया। उन्होंने कहा ये निःशुल्क तो मैं नहीं जाता हूँ, और वैसे भी मैं मेरे कोई परिचित एक्सपायर हो गए हैं तो मैं वहाँ उनके आखिरी समय में आया हुआ हूँ, तो मैं खुद भी नहीं जा पाऊँगा। तो ठीक है, उन्होंने मना कर दिया। जब मैंने भीम फ़ोन लगाया तो उन्होंने ये तो स्वीकारा कि हाँ निःशुल्क हम जाते हैं, मगर उन्होंने कहा अभी मैं ऑक्सीजन सिलेंडर ले, लेने जा रहा हूँ तो अभी मैं जा नहीं पाऊँगा पेशेंट को लेने। और सबसे लास्ट में जब हमने देवगढ़ फ़ोन लगाया, सब माफ़ कीजिए आमेट फ़ोन लगाया, तो वहाँ एम्बुलेंस चालक ने कहा कि मैं तीन चार पाँच दिन से कोशिश कर रहा हूँ मेरा नाम हट जाए इस लिस्ट से, मैं ये काम नहीं कर पाऊँगा। तो लगभग लगभग हर एक व्यक्ति का अलग अलग जवाब था।
इसका बिल्कुल स्पष्ट ये मतलब निकलता है कि किसी को भी अपनी वर्किंग के एग्जैक्ट चीज़ें क्या होनी, कैसे होनी है वो पता नहीं थी। जब वापस हमने एक बार डॉक्टर संघर्ष जैन से जुड़े तो उन्होंने कहा कि ये एम्बुलेंस इसलिए है कि हॉस्पिटल से थ्रू जो निर्देश निकले, हॉस्पिटल के अधिकारी जो निर्देश दे उनके आधार पर ये काम कर सके और इसमें से मुख्यतः कोई डेड बॉडी को पहुंचाना है उसके गांव तक या फिर यहाँ से हॉस्पिटल उदयपुर या रेफ़र करना है तो उसके लिए काम में आएगी। तो कमाल की बात ये थी कि उदयपुर जाने के लिए जो ऑक्सीजन की व्यवस्था, जो वेंटिलेटर की व्यवस्था इन गाड़ियों में होनी चाहिए, ये इनमें से अधिकांश में नहीं है। मतलब अधिकांश इस काम के लिए उपयोगी नहीं है। तो एक बड़ा प्रश्न खड़ा होता है कि ये जो कम्युनिकेशन है, क्योंकि लोगों में ये हमने आज इसलिए इस कार्यक्रम को बनाया क्योंकि लोगों में एक ये संदेश है कि ये जो आठ गाड़ियां हैं ये बिल्कुल निःशुल्क है और इनको फ़ोन करके हम अपने यहाँ बुला सकते हैं। इनका काम हमारे यहाँ से पेशेंट लेके जाना है या हॉस्पिटल से पेशेंट को छोड़ना है। ये जो एक वातावरण था, इस वातावरण को स्पष्ट करने के उद्देश्य से हम आज इस कार्यक्रम को लेकर आए और हमें बड़ा आश्चर्य हुआ कि असल में कोई गाइडलाइन कहीं कुछ थी नहीं। अंत में हमने चिकित्सा विभाग के अधिकारियों से बात की, उन्होंने भी एक बात तो स्वीकार की कि हाँ, थोड़ा एक गाइडलाइन और मैसेज प्रॉपर कन्वे करने का एक अभाव रहा, लोगों तक हम सही जानकारी नहीं पहुंचा पाए और एक कहीं ना कहीं तालमेल की कमी दिखी। उन्होंने ये आश्वासन दिया है कि इस तालमेल को जल्द सुधारा जाएगा और ये एम्बुलेंस जो हमें वितरित की गई है इनके एकदम उपयुक्त उपयोग की कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी। देखने वाली बात रहेगी। इससे थोड़ा आगे चलते हैं। आज एक मीटिंग हुई, उदयलाल जी आंजना जो कि हमारे राजसमंद के जिला जिले के प्रभारी मंत्री हैं, उनके द्वारा एक मीटिंग ली गई। उसमें जिले के सांसद भी मौजूद थे, विधायक भी मौजूद थे, जिला कलेक्टर, उनके साथ प्रशासनिक टीम और तमाम चिकित्सा अधिकारी मौजूद रहे। उन्होंने उदयलाल जी आंजना ने आग्रह ये एक जोर दिया कि सभी को मिलजुल कर काम करने का समय है। राजसमंद सांसद दिया कुमारी जी ने उसमें जो ऑक्सीजन कंसंट्रेटर है वो बढ़ाने की एक बात कही, साथ में जो ऑक्सीजन प्लांट लग रहे हैं उनको जल्द से जल्द पूरा करने की बात कही और एम्बुलेंस बढ़ाने की बात कही उन्होंने कि एम्बुलेंस को मात्रा बढ़ानी चाहिए थोड़ी। साथ ही जो सुदर्शन सिंह जी भीम विधायक, उन्होंने देवगढ़ में ऑक्सीजन की सप्लाई बढ़ाने की बात कही और वहाँ स्टाफ को लेकर उन्होंने कहा कि इसको थोड़ा बेहतर बनाया जाना चाहिए, थोड़ा बढ़ाना चाहिए। कुंभलगढ़ विधायक सुरेंद्र सिंह जी ने कहा कि हमारे यहाँ वैक्सीनेशन को तेज करना चाहिए और उसके साथ साथ जो ये सैम्पलिंग हो रही है इस सैंपल्स की मात्रा बढ़ानी चाहिए ताकि जल्द से जल्द ये संक्रमित तक पहुंच सके और ये कार्रवाई थोड़ी फास्ट हो सके। राजसमंद विधायक दीप्ति माश्री ने उसमें आर के हॉस्पिटल में वेंटिलेटर बेड बढ़ाने के लिए आईसीयू बेड बढ़ाने की बात कही और साथ ही टीकाकरण को और मजबूत करने की उन्होंने बात कही। साथ में जो कलेक्टर साहब मौजूद थे, कलेक्टर साहब ने इन सबको तमाम इन दिनों जो चिकित्सा विभाग की कार्रवाइयाँ चल रही है उनसे अवगत करवाया। उन्होंने बताया कि स्टाफ भी बढ़ाया गया है, बेड भी बढ़ाए गए हैं, एम्बुलेंस भी बढ़ाई गई है और उसके साथ साथ गांव-गांव में जांच की जा रही है और किट पहुंचाए जा रहे हैं। तो ये एक अच्छी प्रक्रिया लगी कि हाँ चलो इस प्रकार से एक तालमेल के साथ काम होता दिख रहा है। इसमें सैम्पलिंग की बात हुई। मैं हर बार कोशिश करता हूँ कि एक किसी टीम से आपसे रूबरू करूँ। आज सैम्पलिंग वाली टीम से मिलते हैं। सैम्पलिंग के रिजल्ट्स nathdwara में आते हैं। वहाँ तकरीबन पहले पिछले हफ्ते तक तीन हज़ार से पैंतीस सौ सैंपल जाते थे, अभी भी पंद्रह सौ से दो हज़ार सैंपल जा रहे हैं। और जो वो टीम लगी हुई है दिन रात, हालांकि सैम्पलिंग को लेकर काफ़ी सारे सवाल उठते रहे, मगर वो जो मैन पावर की कमी थी उससे जूझते हुए भी वो लोग डटे हुए थे। और जो वहाँ के प्रभारी है सैम्पलिंग में, वो जो पवन, डॉक्टर पवन अवस्थी, उनके नेतृत्व में वहाँ पर जितने भी टेक्नीशियन, चाहे प्रियंका राव, राजश्री पालीवाल, अश्विनी जी, अनीता जाट, लैब टेक्नीशियन दुर्गा शंकर जी, सचिन, पुष्कर, प्रवीण, और ये जो पूरी टीम अथक कोशिश करते हुए दो दो पारियों में लगकर अपने इस काम को अंजाम दे रही है। तो इन लोगों को भी बहुत बहुत आभार कि आप लोगों के कारण कम से कम ये जो कोरोना से जंग लड़ रहे हैं उसमें थोड़ा संबल आपकी तरफ से भी मिलता है। अब आते हैं तूफान पर। तूफान की तूफानी बातें बड़ी तूफान पर थी गत दो तीन दिनों से। तूफान आया, अभी भी माहौल बाहर थोड़ा ख़राब है, मौसम थोड़ा ख़राब है, इसलिए हमको भी दो दिन से इंडोर में करनी पड़ रही है शूटिंग। हालांकि जितना बताया जा रहा था उतना भयंकर तो नहीं आया, मगर फिर भी आसपास के क्षेत्रों से कुछ नुकसान की खबरें हैं। भाटोली क्षेत्र से बताया जा रहा है कि एक जो बाड़ा था वहाँ की एक दीवार टूट गई, टीन शेड टूट गए और एक मुआवजे की मांग की जा रही है। किशन जी ने मेरे को ये सूचना भेजी। साथ ही राजसमंद और इसके आसपास के जो ईंट भट्टे वाले हैं उनको एक बड़ा नुकसान हुआ है, क्योंकि उनका आ, काम चल ही रहा था, ईंटों को अभी पकाने का काम शुरू होना था, कच्ची ईंटें तैयार की जा रही थी और उस, उस ऐसे वक्त में ये भारी बारिश और तेज़ हवाएं ये बड़ा नुकसान वाली साबित हुई। जो राजसमंद जिला मुख्यालय पर जो भट्टे हैं उसके आसपास के क्षेत्रों में जो भट्टे हैं वहाँ से जो ये दृश्य आप देख पा रहे हैं, यकीनन एक बड़ा नुकसान हुआ है। प्रशासन को इनके बारे में सोचना चाहिए कि इन हालातों में ये कैसे क्या मैनेज कर पाएंगे। कोशिश हम ये भी करते हैं कि किसी एक व्यक्ति विशेष से मिलवाए। चिराग पालीवाल एक नाम है जो इन दिनों बड़े ही सक्रिय है। चिराग जी की भी हमने वर्किंग देखी, जब भी इनके पास कोई फ़ोन आता है तो अपनी टीम के माध्यम से तुरंत प्रभाव से वो कोशिश करते हैं कि मरीज़ तक पहुंचा जाए, पेशेंट को जो आवश्यक है, चाहे एम्बुलेंस हो, चाहे दवाई हो, चाहे बेड हो, उसकी व्यवस्था की जाए। तो कोरोना के इस काल में जब ये चिराग पालीवाल जी जैसे लोग डटे हुए हैं तो एक अच्छी अनुभूति होती है कि ये समाज किस प्रकार से एकजुट होकर इस आपदा से लड़ रहा है। सवाल पर आ जाते हैं आज।
जवाब पर बाद में आएंगे, पहले सवाल पर आ जाते हैं। सवाल बीच में पूछ लेते हैं, थोड़ा चकमे वाली जो पॉलिटिक्स है वो वाली। अभी जो हालिया आईपीएल चल रहा था जो कि पूरा नहीं हो पाया, बीच में ही रद्द हो गया। मेरा सवाल ये है कि उस आईपीएल जब रद्द हुआ उसका आखिरी मैच कौन-कौन सी दो टीमों के बीच में खेला गया और उसमें से विजेता कौन थी। आ, अब चलते हैं आगे जवाब पर। कल का जो सवाल मैंने पूछा था कि वर्तमान में राजसमंद की कौन सी विधानसभा के जो विधायक हैं उनके पिताजी और दादाजी दोनों भी विधायक रह चुके हैं, तीन पीढ़ियों से तीन पीढ़ियां विधायक रह चुकी है। सही जवाब है सुदर्शन सिंह जी, जो कि भीम विधायक है। उनके पिताजी लक्ष्मण सिंह जी वो भी पूर्व में विधायक रह चुके हैं और उनके सुदर्शन सिंह जी के दादाजी फतेह सिंह जी ये भी पूर्व में विधायक रह चुके हैं। तो ये तीन पीढ़ियाँ विधायक रह चुकी है। सही जवाब भेजा था विकास जी पालीवाल ने, बागडोला के हैं मगर हाल में गोटन नाथु नागौर में जो सीमेंट का प्लांट है उसमें डिप्टी मैनेजर लगे हुए हैं क्वालिटी मैनेजमेंट में। तो बहुत बहुत बधाई आपको विकास जी। साथ में चलते चलते एक खबर मैं आपको और बता देता हूँ, जिला मुख्यालय से जुड़ी हुई खबर है। जो वार्ड नंबर तेईस है उसमें पार्षद जो खुशबी भील जी है उनके माध्यम से आज वहाँ काढ़ा और आयुर्वेदिक दवाएं वितरित की गई। इस काम में उनके साथ परशुराम जी योगी जो कि चिकित्सा अधिकारी है, आयुर्वेदिक अस्पताल के प्रभारी भी हैं, वो भी थे। उन्होंने न केवल ये काढ़ा और दवाएं वितरित की बल्कि उन्होंने हमें ये आग्रह किया कि हमें एक सूचना बताएं कि इस रोग से जुड़े हुए लोग या इस दवाई को लेने के लिए इच्छुक लोग 9 से 12 बजे तक गणेश नगर स्थित जो आयुर्वेदिक चिकित्सालय है वहाँ पर जा सकते हैं, वहाँ से दवाई प्राप्त कर सकते हैं और इससे अपने शरीर की इम्यूनिटी बेहतर करने की एक कोशिश रहेगी, एक शरीर को इम्यूनिटी बेहतर करने में मदद मिलेगी। तो ये आज की खबरें थी। सवाल भी पूछ लिया, जवाब भी दे दिया। अब मुझे इंतज़ार है आपके जवाब का, आपकी खबरों का और आपके सपोर्ट का। सपोर्ट के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आपको Rajsamand Express सब्सक्राइब करना है। धन्यवाद।